हेलो दोस्तों, आपको बहुत बहुत स्वागत है मेरा चैनल पे। देखिए आज का टॉपिक है Epson L360, जो ये लाइट ब्लिंकिंग का एरर है, इसको कैसे सॉल्व करेंगे। ठीक है दोस्तों, आप वीडियो ज़रूर लास्ट तक देखिएगा, मैं पूरा स्टेप बाय स्टेप इसको दिखाऊंगा कैसे इसको रिजॉल्व करते हैं और पूरा कंप्लीट दिखाऊंगा जो क्या क्या करना है। देखिए मैं प्रिंट कमांड दे के देखता हूँ, इसको प्रिंट टेस्ट मार के देखता हूँ तो क्या एरर आता है आप देख लीजिएगा। देखिए हाँ, ये a printer's ink pad is at the end of its service. तो इसको कुछ ज़्यादा कुछ नहीं करना है, इसको एक मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वो डिस्क्रिप्शन में जाके आपको ये एक डाउनलोड लिंक को डाउनलोड करना है। ठीक है, जैसे ये डाउनलोड करेंगे तो उसको एक्सट्रैक्ट करना है। डाउनलोड हो गया है मेरा, और पासवर्ड वो, वो लिंक का नीचे में पासवर्ड रहेगा, ये एफ ई डबल डी जो पासवर्ड है। अब इसको मिनिमाइज़ करते हैं, खोलते हैं download folder, okay, right click and extract, password देते हैं। चलो पासवर्ड चेक करेंगे, राइट सही पासवर्ड है, ओके। इसको डबल क्लिक ओपन, ये एडजस्ट प्रोग्राम को रन करते हैं। जैसे रन करेंगे देखिए सेलेक्ट, सेलेक्ट करना है, इसको प्रिंटर का मॉडल सेलेक्ट करिए, आपका जो भी मॉडल है। देखिए कितना मॉडल सपोर्ट करता है वो उसमें दिखा रहा है। अभी मेरा केस में ये मॉडल है और इसका यूएसबी पोर्ट सेलेक्ट करता हूँ। ठीक है, ओके किया और ये पार्टिकुलर एडजस्टमेंट मोड। ठीक है, जैसे इसमें क्लिक करेंगे तो इसमें वेस्ट इंक पैड काउंटर, ये है जो वेस्ट इंक पैड काउंटर में क्लिक करना है और ओके करना है। और एक एक स्टेप देखते जाइए दोस्तों, और उसके बाद में चेक करना है। जैसे चेक करेंगे ये देखिए हंड्रेड परसेंट पूरा फुल हो चुका है। ठीक है, अब इसको कैसे रिजॉल्व करेंगे मैं दिखाऊंगा। सिंपल है, ये जो मेन पैड काउंटर है इसमें टिक करके इंस्टलाइज करना है। इंस्टलाइज जैसे करेंगे आप, ये डायलॉग बॉक्स आएगा, ओके कर दीजिए। और यहाँ प्रिंटर ऑफ करने के लिए बता रहा है। ठीक है, प्रिंटर ऑफ कर दिया। जैसे प्रिंटर ऑफ कर देंगे इसको सारा को क्लोज कर दीजिए। बस अभी एक प्रिंट कमांड दे के देखते हैं। देखिए ये रहा मेरा प्रिंट कमांड, अभी सीधा प्रिंट निकल जाएगा। देखिए ये एरर जो था वो हट गया। ठीक है, एकदम सिंपल है, कोई इसमें ताफ कुछ नहीं है। देखिए अब प्रिंट कमांड मेरा निकल रहा है, ये देखिए दोस्तों। आशा करता हूँ आप समझ गए होंगे, और इसमें कुछ डाउट होगा तो आप कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। और आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिएगा। शुक्रिया दोस्तों, थैंक यू.